नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल ममा एंड बेवी पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ गर्व में सिसू अपनी सिर नीचे की तरफ कप करता है प्रेग्निंसी की समय गर डिलिवरी का समय आता है वैसे वैसे बेवी और ज्यादा हलचर करने लगता है और बेवी की हलचर बहतर हो गर्व में पल रहे एक स्वस्ति सिसू की निसानी होती है उसके बाद जैसे जैसे डिलिवरी का समय पास आता है वैसे वैसे बेवी गर्व में अपने जगह सही और गर्म में पल रहा बेबी का विकास भी बहतर तरीके से होता है तो आठवे महीने के आखरी से ही वो अपने सिर को नीचे की तरफ करना शुरू कर देता है इसका कारण यह होता है कि पहली बार मा बनने में गरवास्य की मास पेसियां बहुत मजबुत होती है जिसके कारण बेबी को सपोर्ट मिलता है और यदि उसके बाद आप दूसरे या तिकसरे बच्ची को जब देती हैं तो मास पेसियों का इतना ज़्यादा सपोर्ट ना होने के कारण सिसू नवे महीने की सुरूबात में अपनी सई पोजिसन में आना शुरू कर देते हैं दोस्तो सभी सिसू एक ही समय में और एक ही पोजिसन के साथ गर्व में हो ऐसा जुरूरी नहीं होता क्योंकि यह सिसू के गर्व में विकास पनेर्वर करता है वैसे ज़्यादतर सिसू आटवे से नोवे महीने यानि कि 30 से लेकर 14 हफ़ते के बीच में अपना सिर नीचे की तरफ कर लेते हैं दोस्तो बात करते हैं ब्रीच पोजिसन के बारे में यदि किसी सिसू का गर्व में अच्छे से विकास नहीं होता है जिसके कारण वो अपनी सई पोजिसन नहीं ले पाता या फिर महिला से जूरी किसी पररविसाने के कारण जैसे प्रेगनेसर में किस कॉम्पलिकेशन के कारण यदि वो अपनी सई पोजिसन में नहीं आ पाता तो उसे ब्रीच पोजिसन का जाता है इसमें सिसू का सिर उपर और कुले नीचे की तरफ होता है और ऐसा होने के कारण महिला की सिजरेन डिलीवरी होती है तो दोस्तों ये थी कुछ खास जानकारी जिससे यदि आप प्रेगनेंट है तो आपको बता चल सकता है कि गर में सिल्सु का सी नीचे की तरफ का बात है